दोस्तों नमस्कार, कर्नल Ajay CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 7 जून सन 2023। दोस्तों आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे यूपी की लाल मिर्च के आने से मसाला व्यापारियों को चिंता में डाल दिया है। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों Ajayastromoneyguru मसाले पर देश का पहला चैनल है जो लाल मिर्च, काली मिर्च, हल्दी, जीरा, धनिया, मेथी, इन सभी पर लगातार अपडेट और विश्लेषण देता है। दोस्तों आप हमारे चैनल पर इन सभी का लगातार अपडेट और विश्लेषण प्राप्त कर सकते हैं। साथ साथ आगामी एक से दो महीने के अंदर विशेष रिसर्च रिपोर्ट मसाला उद्योग एवं स्टॉक स्टोर के लिए भी उपलब्ध है, उसके लिए आप संपर्क करें। दोस्तों आपको याद होगा लाल मिर्च में सबसे पहले हमने तेजी की बात कही थी जो कि अक्षर सत्य साबित हुई और उसके बाद फिर गिरावट भी की भी बात बिल्कुल सत्य साबित हुई। अब जानिए यूपी की विशेष खबरें लाल मिर्च को लेकर। यूपी में ला में इस साल मिर्च का उत्पादन पिछले साल की तुलना में लगभग 25% अधिक होने का अनुमान लगाया जा रहा है। गौरतलब है कि यूपी में हरी मिर्च के की के दामों में भारी गिरावट के कारण किसानों ने मिर्च को पकने के लिए छोड़ दिया था। अब नई लाल मिर्च जो है, अब ये जो मिर्च बरेली, सुल्तानपुर, लखनऊ, उन्नाव, फर्रुखाबाद, सीतापुर लाइन की मंडियों में आने लगी है, जिससे कुछ व्यापारी अब लाल मिर्च के में गिरावट की अनुमान या बात करने लगे हैं। गौरतलब है कि गुंटूर लाइन में लाल मिर्च की उत्पादन की कमी को देखते हुए उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक के कुछ कारोबारियों ने लाल मिर्च का स्टॉक किया था, लेकिन उसके हिसाब से व्यापार नहीं निकल पाया है, ऐसा कहना है कुछ व्यापारियों का। और गुंटूर लाइन की लाल मिर्च का का माल अब पैंसठ प्रतिशत से अधिक व्यापारियों के गले में अटक गया है, ऐसा कुछ व्यापारियों का कहना है। दूसरी ओर गत वर्ष की समान अवधि की तुलना में बरेली लाइन की लाल मिर्च का दबाव बढ़ गया है और व्यापारियों का ये भी कहना है यूपी में लाल मिर्च का उत्पादन 25 प्रतिशत अलग अलग क्षेत्रों में अधिक होने की खबर मिल रही है और साथ साथ क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया हुई आई है। इन परिस्थितियों में लाल मिर्च की तेज़ी निकट भविष्य में समाप्त हो गई है, ऐसा कहना है कुछ व्यापारियों का। दूसरी ओर शादियों का सीजन भी अब लगभग 20 से 25 दिन का बाकी है, जिसके कारण लाल मिर्च की खपत पहले की अपेक्षा कम हो गई है। यूपी एवं राजस्थान के लोगों का कहना है कि दक्षिण भारत की लाल मिर्च में जितनी कमी उत्पादन में थी उसकी पूर्ति बरेली लाइन की लाल मिर्च पूरी कर देगी, क्योंकि वहाँ फसल एवं क्वालिटी दोनों बढ़िया ही है।
दूसरी ओर मध्य प्रदेश में भी तेजी को देखकर कारोबारी ने, कारोबारियों ने इंदौर लाइन के माल को काफ़ी ऊंचे भाव के स्टॉक कर लिए, उसकी भी बिकवाली आने लगी है। इसके अलावा बंगाल में भी लाल मिर्च का स्टॉक काफ़ी मात्रा में है, क्योंकि लोकल फसल अधिकतर किसान एवं व्यापारियों द्वारा वहां पे स्टॉक कर लिया गया था और कुछ रोक कर माल बेचा गया था, वह माल भी अब बाजार में निकलने वाला है। बंगाल वाला माल झारखंड एवं उड़ीसा को सप्लाई हो रही है और यूपी लाइन वहाँ की लोकल मंडियों के साथ साथ बिहार को भी जा रही है। इस प्रकार गुंटूर लाइन की बिक्री थोड़ी कम हो गई है। दूसरी ओर बाजार में ग्राहकों की कमी की वजह से सारी परिस्थितियों देखकर अब लाल मिर्च में व्यापार मंदा नजर आ रहा है, ऐसा कहना है कुछ व्यापारियों का। दोस्तों, आपको याद होगा कि जरा सा भाव गिरता है तो बाजार में मंदी की बात आने लगती है और जरा सा बाजार चढ़ता है तो तेजी की बात आने लगती है। तो दोस्तों, लाल मिर्च पर हमने हमेशा ही आपको बाजारों की खबरों से पूरा पूरा रूबरू कराया है। क्या उत्पादन है, क्या बाजार सर्वे क्या रहा है, क्या व्यापारी और क्या विश्लेषक, ये सभी की जानकारियां हम लगातार आपको देते हैं। दोस्तों, लाल मिर्च के अंदर आने वाले एक से डेढ़ महीने के अंदर एक महत्वपूर्ण मूव आने की संभावना भी और बन रही है, क्योंकि इधर दक्षिण भारत की मंडियों में 11 जून तक अवकाश है छुट्टियों का, वो भी एक महीना अब जल्दी ख़त्म होने वाला है और आगे वाले समय के अंदर वहाँ भी आवक बढ़ेगी और इधर यूपी लाइन के माल का भी फर्क पड़ेगा। लेकिन क्या उसके बावजूद भी लाल मिर्च में तेज़ी बन सकती है? क्या उसके बावजूद भी भाव बढ़ेंगे या फिर लगातार गिर, गिर सकते हैं? इसकी विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, याद रखिएगा, कपास के ऊपर जब पूरी देश मंडी मंदियों में था, स्पिनिंग मिलों में माल खरीदना कम कर दिया था, साथ साथ चारों तरफ मंदी की आवाज़ थी, उस वक्त भी हमने कपास के अंदर लगातार आपको अपडेट दिए थे। चाइना के, अमेरिकन, सब पूरे विश्व की कपास की खबरों का अनुमान दिया था। और उसके बाद 15 मई के बाद, रादर 28 मई के बाद जो कपास में अच्छी मूवमेंट बनी, वो हमारे शो में हम आपको अग्रिम हमने विश्लेषण दिया था। तो दोस्तों, तेजी आने के बाद तेजी और मंदी आने के बाद मंदी कहने से कोई फ़ायदा नहीं है। अग्रिम विश्लेषण ही महत्वपूर्ण होता है, जो आपको हमारे चैनल पर लगातार भी मिलता है, साथ साथ कुछ भी स्पेशल भी मिलता है। हल्दी में जब आज से तीन महीने पहले कोई हल्दी की तेज़ी की बात नहीं कर रहा था, हमने आपको सबसे पहले हल्दी के अंदर तेज़ी का अनुमान दिया था, जो कि अक्षर सत्य साबित हुआ। हल्दी, लाल मिर्च, काली मिर्च, इलायची, इस पर आने वाले एक से डेढ़ महीना बहुत महत्वपूर्ण साबित होगा। दोस्तों, यदि आप मसाले के व्यापारी हैं, कारोबारी हैं, स्टॉकिस्ट हैं या मसाला उद्योग के कारोबारी हैं, तो आपके लिए हमारी विशेष रिपोर्ट बिल्कुल तैयार है, आप संपर्क कर सकते हैं। फिर मत कहना हमने आपको रिमाइंड नहीं किया था। All the very best, good luck, happy trading.